Hello and welcome everybody, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और इस वीडियो में मैं आप सभी से डिस्कस करूंगा कि जो aees की फॉर्म आई है जिसमें अराउंड 205 सीट्स जो हैं वो टोटल वैकेंसी आई है, उसमें अगर आप OBC कैटेगरी से बिलोंग करते हो और अगर आपकी फैमिली इनकम 8 लाख से कम है तो फिर आपको कैसे रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए अगर टोटल सीट्स की बात करें तो वो 205 है। ओके, और उसमें अगर मैं OBC की बात करूं तो यहाँ पे आप OBC वाले कॉलम में देख सकते हैं कि यहाँ पे OBC में टोटल 51 सीट्स रिजर्व्ड हैं। ओके, तो आपको कैसे OBC certificate के बेसिस पे OBC NCL के रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा वो इस वीडियो में मैं पूरी बात बताऊंगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी फैमिली इनकम 8 लाख पर एनम से ज़्यादा है तो फिर आपको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। आपकी फैमिली इनकम 8 लाख पर एनम से कम होनी चाहिए, तभी आपको OBC NCL के बेसिस पे लाभ मिलेगा। देखिए, OBC में टू टाइप्स होती हैं, एक होती है सीधे OBC और एक होती है दूसरी OBC NCL। तो रिजर्वेशन इसको मिलता है, इसको नहीं मिलता है। इनकी इनकम जो है वो 8 लाख से ज़्यादा होती है तो इस वजह से, और इनकी इनकम 8 लाख से कम होती है इसलिए इनको मिलती है। तो आप अगर दूसरे वाले कैटेगरी में लाई करेंगे तभी आपको रिजर्वेशन का लाभ मिलेगा। अब इसके बाद आते हैं कि कैसा certificate, ये सभी पूरी चीज़ें होनी चाहिए, उस बारे में मैं आप सभी से डिटेल में बात करता हूँ। तो जैसे ही जो है ये 5.14 जो है वो आप देखेंगे पॉइंट, तो इसमें सारी बातें यहाँ पे स्पष्ट रूप से कही गई हैं। ओके, अगर आपके पास certificate नहीं है, कहाँ से बनवाना है, पूरी डिटेल में मैं बात करूँगा, छोटी से छोटी बात आप सभी को बताऊँगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। अब देखिए यहाँ पे जो certificate है, यहाँ पे पहला ही लाइन लिखा गया हुआ है कि candidate जो कि OBC non creamy layer से बिलोंग करते हैं उनको self-attested copy जो है वो certificate का प्रोड्यूस करना पड़ेगा इन प्रेस्क्राइब्ड proforma. जो proforma है, फॉर्मेट है, वो भी मैं आप सभी को दिखाऊंगा, तो आपको चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप वीडियो के अंत तक बने रहें। ओके, और जो certificate है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से बना होना चाहिए, और ये creamy layer से अगर आप बिलोंग करते हो तो फिर आपको नहीं मिलेगा रिजर्वेशन। यही सब बातें कही गई हैं। Okay, the certificate should specifically indicate that candidate does not belong to creamy layer. Okay, means आप creamy layer से बिलोंग कर नहीं करते हैं, ये स्पष्ट रूप से लिखा होना चाहिए। और ये जो certificate है, the valid certificate for non creamy layer issued for the financial year 2021 से 2022। ओके, तो देखिए इसका ये मतलब हुआ, अब कुछ लोग ये समझ लेंगे कि उनका certificate financial year 2021 से लेके 2022 के बीच का बना होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है।
जो भी OBC NCL बनती है ना, तो वो एक साल पहले के बेसिस पे बनती है। मीन्स जैसे अभी जो ये अभी जो है वो सपोज़ कि महीना चल रहा है मई 2022, ओके, तो यानी कि अभी financial year होगा, ओके, financial year अभी जो अभी जो चल रहा है, ओके, वो है 2022 से 2023, means current going financial year है 2022 से 2023। लेकिन क्या आपसे अगर मैं पूछूं कि अगर आप पूरे आपके 2022-2023 की कुल आय कितनी है तो आप बता पाएंगे? नहीं बता पाएंगे। क्यों? क्योंकि अभी पूरा ईयर तो ये पूरा हुआ ही नहीं है। ये आपका कब पूरा होगा? 2023 के मार्च के महीने में। तो जो इनकम सर्टिफिकेट, सॉरी, जो ये फाइनेंशियल इनकम सर्टिफिकेट और ये जो OBC NCL बनती है वो एक साल पहले के financial year पे बनती है। मीन्स अगर आप 2022-2023 में certificate बनवा रहे हो तो वो आपका 2021-2022 के जो है वो टोटल ग्रॉस फैमिली इनकम के बेसिस पे बनेगा। तो वही यहाँ पे बात कही गई है। ओके, I hope कि आपको ये बात समझ में आई होगी। अब आपका certificate कैसा बनेगा, कैसा फॉर्मेट होगा, क्या-क्या उसमें चीज़ें लिखी होंगी, ये सभी मैं आप सभी से डिटेल में बात करूंगा। ओके, तो देखिए अब आपको मैं आपको फॉर्मेट दिखा देता हूँ कि कैसा फॉर्मेट रहता है और फॉर्मेट को डाउनलोड करने का लिंक जो है वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। ये ये पॉइंट्स मैं आप सभी को बहुत डिटेल में डिस्कस करूँगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए एक पेज का फॉर्मेट होता है। ओके, जैसे यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है ना, form for applying the form for of certificate to be produced by OBC for appointment to post under government of India. Okay, तो <clears throat> ये जो certificate है ये आपको मीन्स नौकरी के लिए दे रहे हो, तो वो बात यहाँ पे लिखी गई हुई है। अब यहाँ पे ये है कि आपको अपना नेम, बेसिक नेम, डिटेल्स ये सभी यहाँ पे फिल करनी है और रिजोल्यूशन नंबर ये सभी जो है वो मीन्स ऑफिस में फिल हो जाएगा और आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये आप चाहे तो फॉर्मेट को डाउनलोड कर सकते हैं, मैं आपको पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से चाहे तो डाउनलोड कर लेना। ओके, अब देखिए ये जो है वो एक candidate का certificate है और ये एक, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम जैसे कि SSC, banking, teaching, civil services, banking, railway, engineering recruitment examinations, defence examinations या फिर government state government examinations, engineering entrance exam, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो टेस्टबुक ऐप से आप अपनी तैयारी कर सकते हो। टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप कोई भी अगर एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हो तो यहाँ पे सर्च एग्ज़ाम का ऑप्शन है, इसमें आपको सर्च करना है और उसके बाद जो है वो आपको टेस्ट सीरीज सर्च कर लेना है। फॉर सपोज़ कि अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे सी टी ई टी या फिर कोई भी एग्ज़ाम रैंडमली मैंने चूज़ किया है, तो C T E T exam की तैयारी कर रहे हो, यहाँ पे टेस्ट सीरीज आप सभी देख सकते हो कि बहुत सारे टेस्ट सीरीज आपको दिखाई दे रहे हैं। Okay, four ninety eight test series हैं। ओके, सिमिलरली यहाँ पे फिफ्टी है, यहाँ पे सेवेंटी सेवन है। तो ऐसे ही आप तैयारी कर सकते हो और बहुत सारी आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। ओके, तो अगर आप इसका फुल्ली प्रिपरेशन करना चाहते हो तो उसके लिए आपको पास परचेज़ करना पड़ेगा। पास के लिए मैं आपको कुछ प्राइसिंग डिटेल्स बता देता हूँ। तो देखिए, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ पे दो ऑप्शन रहती है अच्छी खासी, एक ईयरली पास और एक यहाँ लाइफ टाइम पास। तो ईयरली पास 365 डेज़ के लिए रहता है और year life time pass three years के लिए। तो बेटर रहेगा आप अगर अपने हिसाब से जो अच्छा लगे आप ले लेना। ओके, लेकिन यहाँ पे आपको प्राइसेस यहाँ पे दिखाई दे रही हैं five hundred ninety nine, three ninety nine, लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे दूँगा जिसको यहाँ पे नीचे अप्लाई करने के बाद डिस्काउंट मिल जाएगा। टेस्टबुक का डिस्काउंट कूपन कोड है six six T W X three या फिर J B Y Y one six और टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कूपन कोड अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ अप्लाई कूपन पे टैप करना होगा और कूपन कोड एंटर कर देना होगा। कूपन कोड है six six T W X three. जैसे ही मैंने अप्लाई पे टैप किया तो देखिए प्राइसेस जो है ये घट गई। अभी यहाँ पे आपको प्राइसेस दिखाई दे रही थी four five hundred ninety nine, सो घट के फाइव हंड्रेड फोर्टी हो गई। यहाँ पे थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन दिखाई दे रही थी, सो घट के थ्री हंड्रेड सिक्सटी हो गई। यहाँ पे टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन दिखाई दे रही थी, सो घट के टू हंड्रेड सेवेंटी हो गई। तो ऐसे ही आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। कल पुराना है, ओके, मीन्स आप कोशिश करें कि आपका जो certificate हो वो एक अप्रैल 2022 के बाद का हो। ओके, इस बात को बहुत ध्यान से समझें कि आपका certificate एक अप्रैल 2022 के बाद का हो। ओके, पहले का नहीं, बाद का। हालांकि बहुत पुराना नहीं चलेगा आपका, बहुत पुराना आप सोचोगे कि मेरा तीन साल चार साल पहले पुराना certificate है वो तो चल जाए, तो ऐसा नहीं होगा। आपका हार्डली अगर केंद्र सरकार मीन्स बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में भी अगर अलाउ करेगी तो वो थ्री इयर्स बैक तक का अलाउ करती है, तीन साल से पुराना अलाउ नहीं करती है। ओके, तीन साल पुराना और क्रूशियल डेट के छः महीने बाद तक का अलाउ करती है, उसके तीन साल छः महीने के पहले का या फिर बाद का भी अलाउ नहीं होता है। तो जैसे ये एक candidate का है और ये एक साल पहले का है। ओके, मीन्स आप देख लो डेट इसकी कब है, बारह सात दो हज़ार इक्कीस। तो ये अगर बाईस रहती तो उस हिसाब से ये सही होता। ओके, अब यहाँ पे मीन्स certificate का नंबर ये सभी है, किस स्टेट से बना हुआ है वो है, और ये जो है वो मीन्स O B C N C L का certificate है उसके लिए है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे जो है वो क्या लिखी गई हुई है कि मीन्स कैंडिडेट का बेसिक नेम, डिटेल्स, एड्रेस, ये सभी तमाम चीज़ें लिखी गई हुई हैं। ओके, तो आपका भी ऐसे ही लिखा रहेगा। और ये एक डिजिटल certificate है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिजिटली साइन लिखा गया हुआ है। अगर आप पढ़ पा रहे हो तो यहाँ पे देखिए, ओके, डिजिटली साइन लिखा हुआ है भाई अभिनव पाठक। तो यहाँ पे एक मोहर भी है, आपको हल्का सा मीन्स इम्प्रेशन दिखाई दे रहा होगा। तो अगर ये मोहर रहे या ना रहे डिजिटल सिग्नेचर में कोई भी इशू नहीं है। ओके, क्योंकि डिजिटल सिग्नेचर में मोहर नहीं भी रहेगा तो भी चलेगा। ओके, लेकिन यहाँ पे अगर लगा हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं लगा हुआ है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ऐसा ही एक पेज का आपका भी certificate बनेगा। ओके, आपको मैं ये भी डाउनलोड करने का लिंक दे दूँगा, अगर आपको डाउट हो तो आप फिर से जो है वो कमेंट कर सकते हैं। और ये जो है वो फॉर्मेट है। उसके बाद बात आते हैं कि आपका certificate किस लैंग्वेज में होना चाहिए। तो आप कोशिश करें कि आपका certificate जो है वो आइदर इंग्लिश में हो या फिर हिंदी में हो। ओके, फर्स्ट प्रायोरिटी आपको रखनी है कि इंग्लिश में हो, और अगर इंग्लिश में certificate नहीं मिलती है तो आप हिंदी में ट्राई करें। ओके, इन दोनों के अलावा आप लैंग्वेज कोई भी ट्राई ना करें। अगर आपका रीजनल लैंग्वेज में बन रहा है तो आप कोशिश करें कि जो फॉर्मेट है फॉर्मेट को डाउनलोड करके और उस पर फिर से चीज़ें लिखवा लें इंग्लिश के फॉर्मेट पे। ओके, उसके बाद जो है वो कुछ यहाँ से इंट्रोडक्शन तो हो चुकी है। क्रूशियल डेट क्या होती है, जो last date of form filling होती है उसको क्रूशियल डेट कहते हैं। ओके, आपकी certificate की वैलिडिटी कब तक रहती है, एक financial year. ओके, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को एग्जाम रिलेटेड टिप्स ये सभी दे दूंगा। फॉर्मेट मैंने आप सभी को दिखा दिया है। अगर आपके पास certificate नहीं है तो आप certificate कैसे बनवाएंगे? तो आपको certificate बनवाने के लिए क्या करना होगा कि या तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो या फिर आप ऑफलाइन जाके खुद जो है वो ऑफिस में अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप जो है वो C S C centre, okay, common service centre पे भी जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप किसी एडवोकेट से संपर्क कर सकते हो, या फिर कोई मिडिल मैन ये सभी जो कि ये काम कराते हो उनसे भी आप संपर्क करके हेल्प ले सकते हो। उसके बाद जो है वो अगर आपके पास एक valid certificate नहीं है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? तो अगर आपको वैलिड, आपके पास valid certificate नहीं है तो फिर आपका, अगर आप मीन्स OBC कैटेगरी में हैं तो फिर आपको या तो यूआर में बदल दिया जाएगा, और अगर OBC का क्राइटेरिया आप मीन्स सिर्फ OBC से ही सिलेक्ट हुए हैं तो फिर आपको आपका कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। ओके, तो ये बात आपको ध्यान से समझ लेनी है।
तो आई होप कि ये बात सारे मैंने आपको बता दी हैं। और देखिए एक स्टेट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट का यहाँ पे बात है कि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि वो कास्ट certificate बनवा लेते हैं और उन्हें लगता है कि यही जो है वो O B C N C L certificate है। तो ऐसा नहीं है, आपको कास्ट नहीं बनवाना है। ओके, कास्ट certificate अलाउड नहीं है, O B C N C L है। ओके, ध्यान से समझे, O B C N C L non creamy layer, okay, वही रिक्वायर्ड होगा। और कुछ बोनस टिप्स आप सभी के पढ़ाई के रिलेटेड जो है वो प्रिपरेशन के रिलेटेड मैं आपको वो भी मैंने बता दिया। सो आई होप कि आपकी सारी मेजर डाउट्स जो है वो क्लियर हो गई होंगी, और अगर नहीं हुई है तो आप कमेंट कर सकते हैं।